वर्लकप शुरू होने में अब बस कुछ ही दिन बागी रह गए हैं लेकिन अभी भी अक्षर पटेल के वर्लकप में खेलने पर कुशन मार्ग लगा हुआ है वजे अक्षर की इंजरी जिसके चलते वो उस्ट्रेलिया के खिलाफ पहले दो वंडे मैचों से भी बाहर रहे जो फिलाल ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वंडे सिरीज का भी हिस्सा है और अश्विन को तो शुरुआती दोनों वंडे में प्लेंग लेवन का हिस्सा भी रखा जिसमें अश्विन ने कुल चार विकेड भी चटकाए हैं अब ऐसे में सभी को यही लग रहा है कि अगर अक्षर पूरी तरह वर्लकप से पहले फिट नहीं होते हैं तो अश्विन वर्लकप स्क्वर्ड में अक्षर को रिप्लेस कर सकते हैं क्योंकि अश्विन के पास सुन्दर के मुकाबले ज़्यादा एक्सपीरियंस है लेकिन इस मुद्दे पर फॉर्मर अस्ट्रेलियाई कप्तान एरुन फिंच की एक अलगी सोच नजर आ रही है जिसको लेकर उन्होंने बात भी की और बताया कि क्यों अश्विन को वर्लकप के फाइनल फिटिन में नहीं होना चाहिए बलकि एक मेंटोर के तोर पर टीम के साथ जुड़ना चाहिए फिंच बोले मुझे लगता है कि अश्विन का वर्लकप टीम में शामिल होना मुश्किल है लेकिन हाँ जिस दर्जे के वह खिलाडी है उनसे टीम में मुझूद बाकी खिलाडियों को काफी सीखने को मिल सकता है क्योंकि अश्विन बड़े मोकों पर तदर्शन करने वाले खिलाडी है फिर चाहे वो टेस्ट में हो या फिर T20 क्रिकेट में इसलिए मुझे बिलकुल भी हरानी नहीं होगी अगर अश्विन वर्ल्लकप में बतोर खिलाडी की बजाए बतोर मेंटर टीम के साथ चुड़ें क्योंकि आखरी पंदरा में तो अश्विन मेरे हिसाब से फिट नहीं होते ये तो रही फिंच की सोच लेकिन अगर अश्विन का कमबैक देखें तो अब तक भारतिय टीम के फिवर में ही रहा है करीब देड साल से भी जादा समय बाद इंडिया की वंडे टीम में वाफसी कर रहे अश्विन ने अब तक तो दोनों मैचों में कंगारू टीम को परिशान किया है और वैसे भी 28 सितंबर तक वर्ल कप की टीम में बदलाब किया जा सकता है तो क्या टीम मेनेजमेंट और कप्तान रोहित शर्मा इस बारे में सोच रहे हैं क्या अक्षर ही वर्ल कप से पहले फुली फिट हो जाएंगे या फिर अश्विन और सुन्दर में से कोई एक रेप्लेस्मेंट में जुड़ेगा टीम इडिया के साथ सवाल काफी है बस उमीद यही है कि इसका जवाब टीम इडिया के फिवर में ही रहे Bureau Report Sports तक मैच से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब जानने के लिए हर अपडेट, लाइव अनालेसिस, स्पेशल इडिव्यूस, डाउनलोड कीजिए Sports The Camp